Welcome to step up IAS. स्वागत है आप सभी लोगों का The Indian Express के एडिटोरियल डिस्कशन में। आज है 30 July 2018। तो सबसे पहले ये देख लेते हैं कि ऐसे कौन से आर्टिकल्स हैं जो आज हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं। ये कॉर्नर का आर्टिकल ये बताता है कि पाकिस्तान में इमरान खान की जो पार्टी है तहरीक इंसाफ, वो अभी हाल ही में पाकिस्तान में हुए आम चुनावों में सबसे अधिक सीट्स वाली पार्टी बन चुकी है। हालांकि उनके पास इतनी सीट्स नहीं कि वो सरकार बना सके, फिर भी पूरी संभावना है कि वो इंडिपेंडेंट मेंबर्स या फिर अलग पार्टीज के साथ कोलेशन करके एक सरकार बनाने में सक्षम होंगे और इमरान खान पाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री होंगे। भारत की जो मीडिया है उसमें लगातार ये क्वेश्चंस उठते रहे हैं कि क्या इमरान खान इंडिया के साथ अच्छे रिलेशंस रख पाएंगे, क्योंकि ऐसा माना जा रहा है कि इमरान खान की जो पार्टी है तहरीक इंसाफ, उनको मिलिट्री का बैकअप था और वो मिलिट्री के कन्फ्रंटेशन के साथ कोई भी काम नहीं करेंगे, जैसा कि नवाज शरीफ के साथ हो रहा था। उन्होंने मिलिट्री के साथ एक कन्फ्रंटेशन लिया था जिसके रिजल्ट्स उनके सामने हैं। हालांकि उन्होंने अभी जो पहली स्पीच दी इलेक्शंस के रिजल्ट्स आने के बाद, उन्होंने कहा कि अगर इंडिया एक कदम चलेगा तो वो दो कदम आगे बढ़ाएंगे। उसके बाद इंडिया की जो अथॉरिटीज़ हैं उन्होंने भी पॉजिटिवली रिस्पॉन्ड किया है। तो आर्टिकल कहता है कि हमें सारे प्रेजुडाइज से निकलकर अगर इमरान खान वहाँ के प्रधानमंत्री बनते हैं तो हमें उन्हें welcome करना चाहिए और प्रयास करना चाहिए कि आने वाले समय में जो हमारे रिलेशंस हों वो उनसे बेहतर हों। यह आर्टिकल बताता है कि जो मुस्लिम माइनॉरिटी है पार्लियामेंट में उनका रिप्रेजेंटेशन काफ़ी कम है। जैसे कि उनकी पॉपुलेशन लगातार बढ़ती जा रही है, लेकिन एक समय में जो एमपीज़ की संख्या थी पार्लियामेंट में वो 9% के अप्रॉक्सीमेट हुआ करती थी और अभी जो उनकी संख्या है वो 3% के अप्रॉक्सीमेट बची हुई है पार्लियामेंट में। आर्टिकल थोड़ा पॉलिटिकल हो गया है। ये कहते हैं कि ऐसा बीजेपी के आने की वजह से है, बिकॉज बीजेपी ने केवल 9 मेंबर्स को सीट्स दी थी इलेक्शन कंटेस्ट करने के लिए 2014 के इलेक्शन में, जिसमें से कोई भी कैंडिडेट जीत नहीं पाया था। तो आर्टिकल शुरुआत में जो बात कर रहा था वो तो ठीक ठाक थी, अगर मुस्लिम्स के रिप्रेजेंटेशन की बात की जा रही है, that is a valid issue जिस पर हमें चर्चा करनी चाहिए, लेकिन पूरा जो आर्टिकल है वो पॉलिटिकल मुद्दे की तरफ स्विंग कर गया है, इसीलिए हम इस आर्टिकल को निग्लेक्ट करेंगे, ठीक है, बिकॉज पॉलिटिकल पॉइंट्स हमारे काम के नहीं होते। यह आर्टिकल है National Commission for women के बारे में, बहुत ही अच्छा आर्टिकल है, डिटेल से डिस्कस करेंगे। यह आर्टिकल MCI के अंडर में कुछ गाइडलाइंस जारी की गई हैं डिसेबिलिटी के संबंध में, बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, डिटेल से डिस्कस करेंगे। इस पेज पर यह आर्टिकल सरिया कोर्ट के बारे में है। देखिए 16 जुलाई को हमने एक आर्टिकल डिस्कस किया था जिसमें जो राइटर थे वो एडवोकेट कर रहे थे कि यहाँ Sharia court alternative dispute redressal mechanism के तौर पे एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है और पास्ट में इंडिया में काफ़ी अच्छा सरिया कोर्ट्स ने काम भी किया है, सारे पॉजिटिव पॉइंट दिए गए थे। उन्होंने ये भी कहा कि ब्रिटेन में कुछ सरिया कोर्ट्स का स्टैब्लिशमेंट किया गया है जिन्हें वहाँ के लॉ एंड ऑर्डर के हिसाब से लीगल अथॉरिटीज़ हैं, मतलब जो वो डिसीजन देते हैं वो ब्रिटेन के कोर्ट की तरह ही वैलिड होते हैं और इम्प्लीमेंटेबल होते हैं। हालांकि आर्टिकल उस पूरे आर्ग्यूमेंट का विरोध करते हुए ये कहता है कि जब वो आर्टिकल लिखा गया तो उन्होंने एक बात को इग्नोर कर दिया कि जो सरिया कोर्ट का परफॉर्मेंस है ब्रिटेन में वो बहुत ही खराब रहा है और एक रिव्यू कमेटी जो गठित की गई थी सरिया कोर्ट की परफॉर्मेंस को ट्रैक करने के लिए, उन्होंने ये बताया कि सरिया कोर्ट अभी तक जो मुस्लिम वुमेन है उनके हितों में काम नहीं कर पाई है और उनका जो काम रहा है वो काफ़ी पैट्रियार्की को सपोर्ट करने वाला है। कुल मिला के ओवरऑल ओवरऑल जो रिस्पॉन्स था वो अच्छा नहीं रहा है। पूरा जो आर्टिकल है वो केवल एक ही मुद्दे पर सराउंड कर रहा है कि ब्रिटेन में किस तरीके से सरिया कोर्ट ने अच्छा परफॉर्म नहीं किया। इसीलिए आर्टिकल में मुझे लगा था कि कुछ अच्छे पॉइंट्स होंगे तो हम उसे डिस्कस करेंगे, बट केवल एक ही पॉइंट है जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। इंडिया में आर्टिकल ये कहता है कि माना कि इंडिया में जो सिविल कोर्ट की स्थिति है वो अच्छी नहीं है और हमें एक डिस्प्यूट रिड्रेसल मैकेनिज्म की ज़रूरत है, बट ये कहते हैं कि मैं बहुत बड़ा कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट नहीं हूं, मैं बहुत बड़ा लीगल एक्सपर्ट नहीं हूं, ऐसा राइटर बोलते हैं, लेकिन मैं इतना जानता हूं कि जहां तक सरिया कोर्ट के संबंध में बात कही जा रही है, आर्टिकल 14, 19 और 21 या फिर आर्टिकल 15 को अपहेल्ड करने में सरिया कोर्ट एक ऑप्शन नहीं हो सकता। ये इसे सिरे से खारिज करते हैं। तो आर्टिकल में जो इंपॉर्टेंट बातें थी वो तो मैंने आपको यूं ही बता दी हैं, बाकी आर्टिकल इंपॉर्टेंट नहीं है। यह आर्टिकल धड़क मूवी के बारे में है, not important at all, eliminate करिए। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अपने डिस्कशन की ओर। ये बातें ऑनलाइन पर्सनल गाइडेंस के बारे में है, you know as well कि बहुत ही अच्छा प्रोग्राम है। आप एक एक्सपीरियंस कोच के अंडर में तैयारी करेंगे, इंटेंस राइटिंग प्रैक्टिस करवाई जाएगी, टाइम मैनेजमेंट भी करवाया जाएगा, प्रीलिम्स और मेंस की टेस्ट सीरीज आपके इस प्रोग्राम का हिस्सा है। बाकी ये कोर्स जारी है जिस पर आपको काम करना होगा, that is time management diary, जिससे आपको रेगुलरली एंड कंपलसरली फिल करना होगा। फिल नहीं करेंगे तो हो सकता है आपके कोच आपसे बात ना करें। तो अगर आप सिस्टमेटिक तरीके से तैयारी करते हैं अपने कोच के अंडर में तो रिजल्ट्स पॉजिटिव आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। ये प्रोग्राम थोड़ा सा एक्सपेंसिव है because of its input cost. अगर आप इसे अफोर्ड कर सकते हैं तो I would recommend कि आपको ज्वाइन करना चाहिए। अगर आप अफोर्ड नहीं कर सकते हैं देन बिवेयर, कुछ काम है ज़रूरी है आपको खुद से करने होंगे, like time management, answer writing is the basic component of your preparation जो आपको खुद से करना होगा। देन इसका मतलब ये नहीं है कि आपके पास इतनी अफोर्डेबिलिटी नहीं कि आप किसी प्रोग्राम को ज्वाइन कर सके तो आपकी तैयारी हिंडर होगी। Then what requires more courage, more dedication, more inspiration from your inside कि हाँ आप कुछ करने के लिए आए हैं और वो आप करेंगे, तो आप उसे करिए। बाकी अगर आपको लगता है कि अफोर्डेबल हो सकता है आपके लिए, you can contact on these numbers जो आपको स्लाइड में नीचे की ओर दिख रहे हैं, ठीक है। तो चलिए चलते हैं ऐसे राइटिंग की तरफ और देखते हैं आज हमारे पास क्या है। We have a statement of Martin Luther King, the time is always right to do the right thing. अगर आप कोई सही काम करने वाले हैं तो ये कहना कि सही समय पर आने, सही समय आने पर मैं ये काम करूंगा, इट्स रियली लॉजिकल, बिकॉज सही समय, अ, सही काम करने के लिए जो समय होता है वो हमेशा सही होता है। And that is the statement of Martin Luther King. You can use as per your wish, as per your need. Fact यहाँ पर यह है, इंडियन सिनेमा के बारे में बात की जा रही है। एक आर्टिकल धड़क मूवी पर भी आज था, that we left. India cinema industry is more than US and Canada combined in terms of ticket sales of 3.2 billion per year. अगर आप इंडियन सिनेमा के बारे में कुछ लिख रहे हो then you want to tell the size of Indian cinema, you can write that line कि जो हमारी सिनेमा इंडस्ट्री है वो यूएस और कनाडा की जो कंबाइंड इंडस्ट्री है in terms of ticket sale वो ज़्यादा है, ऑब्वियसली पॉपुलेशन ज़्यादा है, ठीक है।
देखते हैं पहला article sins of the commission paper three से टॉपिक को जोड़िए role of women and women organisation. देखिए मुद्दा क्या आया कि वुमेन कमीशन ने अभी रिकमेंड किया कि जो चर्चेस में जाकर लोग कन्फेस करते हैं, इस प्रैक्टिस को खत्म कर देना चाहिए। उन्होंने लॉजिक क्या दिया कि कुछ स्कैंडल्स अभी आए केरला में, जहां पर पुलिस ने चार प्रीस्ट को, जो कि मलंकारा ऑर्थोडॉक्स सीरियन चर्च से बिलोंग करते हैं, 2 जुलाई को चार्ज किया कि उन्होंने रेप किया और मॉलेस्ट किया वुमेन्स को, उन्हें ब्लैकमेल करके, बिकॉज उन वुमेन ने उन प्रीस्ट के सामने जाके कुछ कन्फेस किया था, जिसकी वजह से वो उन्हें ब्लैकमेल करके मॉलेस्ट कर पाए और हैरेस कर पाए। इसी वजह से जो National Commission for Women है, उन्होंने कहा है कि ये जो कन्फेस की प्रैक्टिस है चर्चेस में, हमें इसे ही खत्म कर देनी चाहिए, बिकॉज इससे वुमेन वल्नरेबल हो जाती हैं। आर्टिकल को ये बात पसंद नहीं आई है। आर्टिकल इस बात का घोर विरोध करता है। आइए देखते हैं कैसे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम जानते हैं National Commission for Women के बारे में। It is a kind of statutory body. Statutory body एक ऐसी बॉडी होती है जिसको एक एक्ट पास करके बनाया जाता है। तो National Commission for Women Act 1992 के तहत इस आयोग का गठन किया गया था और बहुत वाइड मैंडेट दिया गया है इसे काम करने का, जैसे कि ये इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं और एग्जामिन कर सकते हैं कि क्या लीगल सेफगार्ड वुमेन को दिए गए हैं हमारे संविधान के अंदर, हमारे कानून के अंदर। साथ ही ये और जो कई तरीके के कानून हैं इंडिया में, उसे रिव्यू कर सकते हैं, उसमें क्या खामियां हैं, क्या अच्छाइयां हैं, वो कुछ अमेंडमेंट भी रिकमेंड कर सकते हैं, वो कंप्लेंट्स को नोटिस कर सकते हैं, देख सकते हैं और सुमोटो नोटिस भी जारी कर सकते हैं। वो रिसर्च और स्टडीज़ भी ऑर्गेनाइज कर सकते हैं ताकि वो वुमेन की स्थिति को बेहतर बना सकें। तो काफ़ी वाइड रेंज में इनको काम दिया गया है National Commission for Women को। और अभी उन्होंने रिकमेंड किया कि चर्चेस में जो कन्फेशन किया जाता है महिलाओं के द्वारा या फिर किसी भी व्यक्ति के द्वारा, वो बंद कर दिया जाना चाहिए। आर्टिकल कहता है कि this is particularly fraught time in gender relations across the world. ये बहुत ही व्याकुल समय है, फ्रॉड टाइम है जेंडर रिलेशंस को लेकर पूरी दुनिया में। जो पूरी दुनिया में कई सारे इंस्टीट्यूशंस हैं महिलाओं के अधिकारों की रक्षा करने के लिए, वो अभी स्ट्रगल कर रहे हैं कि किस तरीके से रिस्पॉन्ड करना चाहिए इन सेक्सुअल प्रीडेटर्स के खिलाफ। लेकिन यहाँ पर एक ऑर्गेनाइजेशन ऐसा है जो कि कंप्लीटली क्लूलेस दिख रहा है और वो हिट कर रहे हैं इंडिया के National Commission for Women की ओर। यहाँ पर देखिए कुछ प्रीस्ट के ऊपर एलिगेशंस लगे कि उन्होंने सेक्सुअल अब्यूज किया वुमेन और माइनर्स के साथ चर्च में। केरला की ये बात है जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। यहाँ पर National Commission of Women कुछ गाइडलाइंस के साथ आया है जहां पर वो कहते हैं कि जो रिलीजियस अथॉरिटी है उसे थोड़ा सा डाइल्यूट करना चाहिए। उन्होंने कहा कि जो कन्फेशन किया जाता है वो महिलाओं को वल्नरेबल बना देता है। आर्टिकल कहता है क्या सच में ऐसा है कि अगर कोई महिला जाके किसी व्यक्ति के सामने कुछ कन्फेस कर देती है तो वो वल्नरेबल पोजीशन में आ जाती है। आर्टिकल यहाँ पर कहता है कि जो National Commission for Women के सजेशंस हैं वो रेकलेस हैं और डैमेजिंग हैं, सही नहीं है ये, ये धर्म को खतरा पहुंचाने वाले हैं। Ham handed need needling the minority right to decide its essential practice. देखिए Christianity is a religion of minority in India. उनके कुछ रिलीजियस राइट्स हैं, कुछ प्रैक्टिसेस हैं जिसके तहत वो कन्फेस करते हैं क्राइस्ट के सामने जाके, प्रीस्ट के सामने जाके अपनी गलतियों को।
और वैसा मानते हैं कि अगर वो कन्फेस करते हैं, माफ़ी मांगते हैं तो क्राइस्ट उन्हें माफ़ कर देते हैं। अगर उनके इस अधिकार को छीना जाता है तो ये मेजोरिटेरियन एक्सेस को इम्पोज करने जैसा होगा। आर्टिकल कहता है कि महिलाओं की सुरक्षा करने के लिए महिला आयोग को और बेहतर कदम उठाने की आवश्यकता है, बजाय इसके कि वो रिलीजियस प्रैक्टिसेस को कर्व करने के प्रयास करें। आर्टिकल कहता है कि महिला आयोग वही आयोग है जिसने कई बार ऐसे भी एलिगेशंस महिलाओं के ऊपर लगाए हैं कि महिलाएँ रेप जैसे केसेस का सहारा लेती हैं अपने प्रॉपर्टी डिस्प्यूट्स को सेटल करने के लिए। और वैसा भी कहते हैं कि कई बार जो विक्टिम्स होते हैं उन्हें गलत तरीके से मोलेस्टेशन के केसेस में ट्रैप में लिया जाता है। तो जो वुमेन ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके काम पर अक्सर क्वेश्चन मार्क्स लगते रहते हैं और अगर इस लिहाज से वो रिलीजियस प्रैक्टिसेस में इंटरवीन करने की कोशिश करते हैं तो उनका ये अप्रोच सही नहीं ठहराया जा सकता, बल्कि उनको कुछ इंक्लूसिव अप्रोच लेने की ज़रूरत है जिसके ज़रिए वो महिलाओं के अधिकारों को सुरक्षित रख पाएँ। National Commission for women के काम करने का जो तरीका है उसमें भी बहुत कुछ इंप्रूवमेंट करने की आवश्यकता है। उन्हें चाहिए कि वो वुमेन की आवाज़ को कई सारे प्लेटफॉर्म्स पर और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करें और कोशिश करें कि जो उनके अधिकार हैं उन्हें सुरक्षित किया जा सके। कंसल्ट और सेक्सुअलिटी के मुद्दों पर वो डिबेट ऑर्गेनाइज करें। ये कहते हैं कि जो इंडियन वुमेन हैं उन्हें पैट्रियार्की को स्मैश करने में अभी बहुत लंबा समय लग जाएगा, जो कि अनप्रेडिक्टेबल है। ये काम ज़रूर होगा आने वाले भविष्य में, महिलाएँ अपने अधिकारों को सुरक्षित करेंगी, वो बिल्कुल वैसे ही अपना जीवन यापन कर पाएँगी जैसा वो चाहती हैं। ये रास्ता, ये लक्ष्य उन्हें ज़रूर मिल जाएगा, लेकिन ये तय है कि ये रास्ता National Commission for women से होते हुए नहीं जाएगा। ये पूरा आर्टिकल हमने यहाँ पर डिस्कस किया। आइए देखते हैं अगला article, borders for doctors, paper two से टॉपिक को जोड़िए एजुकेशन वाले सेक्शन से। Medical Council of India guidelines are unfair to people with disability. Medical Council of India की जो प्रेजेंट की गाइडलाइंस हैं वो पीपल विद डिसेबिलिटीज के लिए बहुत अच्छी नहीं है, अनफेयर है, ठीक है। आइए देखते हैं। देखिए, इंडिया ने 2016 में एक नए लॉ को सेलिब्रेट किया, rights of persons with disabilities act, जहां पर डिसेबिलिटीज की संख्या को 7 से बढ़ाकर 21 कवर कर लिया गया। पहला जो इसका विजुअल इंपैक्ट हमें देखने को मिला वो एक कैंडिडेट के संबंध में मिला जिसको थैलेसेमिया की बीमारी थी। उसने नीट का एग्जाम पास किया था लेकिन उसे एडमिशन नहीं दिया गया। सबसे पहले तो थैलेसेमिया क्या होता है? देखिए, थैलेसेमिया एक ब्लड से रिलेटेड डिसीज होती है जहां पर उस व्यक्ति में जो ब्लड सेल्स होती हैं उनकी स्थिति खराब होती है comparison to a healthy person. ये बीमारी कई बार इनहेरिटेड होती है, बर्थ से ही स्टार्ट हो जाती है। ट्रीटमेंट में देखिए होता यह है कि ब्लड का ट्रांसफ्यूजन करना पड़ता है हर 4 से 6 सप्ताह में। ये बोन मैरो को भी अफेक्ट करता है। ये बीमारी अक्यूट और क्रोनिक दोनों भी, दोनों ही हो सकती है, मतलब ये माइल्ड भी हो सकती है, ज़्यादा सीवियर भी हो सकती है। एक्यूट और क्रोनिक का मतलब यही है कि आपको मान लीजिए बुखार 100 डिग्री है तो आप उसे एक्यूट बोल सकते हो, नॉर्मल बोल सकते हो। 104 डिग्री हो जाए तो आप उसको क्रोनिक बोल सकते हो। तो बीमारी दोनों तरीके की हो सकती है थैलेसेमिया की। तो थैलेसेमिया के संबंध में बीमारी थी उस व्यक्ति को, उस बच्चे को जिसने नीट का एग्जाम पास किया था, बट उसे एडमिशन नहीं दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने फिर सरकार को फटकार लगाई, उन्होंने बोला कि उस बच्चे को सीट दे दी जाए नए लॉ के तहत। इससे काफ़ी एम्बेरसमेंट हुई सरकार को। ये जो एम्बेरसमेंट थी सरकार की, इसके अलावा हेल्थ मिनिस्ट्री ने कुछ डायरेक्शंस भी दिए थे।
इन्हीं सारी चीज़ों का एक कंबाइंड रिस्पॉन्स हमें देखने को मिला, जहां पर an expanded committee on disability was constituted. Medical council of India के अंडर में एक कमेटी ऑन डिसेबिलिटी को कंस्टिट्यूट किया गया, जिसने अपने रिकमेंडेशंस को भी 5 जून को सबमिट किया। ठीक है, तो अब आइए आगे देखते हैं। एक मुद्दा है इसमें डिसलेक्सिया का। फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप ये जानिए कि डिसलेक्सिया क्या है। देखिए, आप में से कितने लोगों ने तारे जमीन पर मूवी देखी है? मूवी में एक बच्चा था ईशान, उसे डिसलेक्सिया की बीमारी थी। इस बीमारी में ऐसा होता है कि आपके वर्ड्स के आइडेंटिफिकेशन की कैपेबिलिटी कम हो जाती है। लाइक आप डी बी में डिफरेंस नहीं कर पाओगे, आप पी क्यू में डिफरेंस नहीं कर पाओगे, आप थ्री और ई में डिफरेंस नहीं कर पाओगे, आप अच्छे से कम्युनिकेट नहीं कर पाओगे, आप अच्छे से प्रोनाउंशिएट नहीं कर पाओगे, आपकी मैथमेटिकल एबिलिटी भी कम हो जाती है। बट कुछ डिफरेंट एबिलिटीज़ होती हैं जो आपकी अच्छी होती हैं, जैसे उस मूवी में भी उस बच्चे की पेंटिंग बनाने की कैपेबिलिटी काफ़ी अच्छी थी। तो इस बीमारी में आपके पास कुछ स्पेशल एबिलिटीज़ होती हैं, बट कुछ दिक्कतें होती हैं। So that was all about dyslexia. आप जनरल अंडरस्टैंडिंग के लिए इतनी बातें जानते रहिए। तो देखिए, डिसलेक्सिया के संबंध में किसी बच्चे को क्या अधिकार होना चाहिए, इसके संबंध में एम्स के एक साइकेट्रिस्ट थे, उनको गाइडलाइंस देने के लिए कहा गया और उन्होंने अपने रिकमेंडेशन में ये कहा, अगर कोई भी व्यक्ति लर्निंग डिसेबिलिटी से ग्रसित है, जैसे कि डिसलेक्सिया एंड ऑटिज्म, ऑटिज्म भी डिसलेक्सिया की जैसी एक बीमारी होती है जिसमें आप किसी भी एक टास्क को बार बार रिपीट करते हैं और कम्युनिकेशन में भी आपको दिक्कत आ जाती है, तो ऐसे किसी भी बच्चे को मेडिकल एजुकेशन के लिए डिसेबिलिटी कोटा के तहत परस्यू करने का अधिकार नहीं दिया जाना चाहिए। पहला मुद्दा तो ये है कि कोई साइकेट्रिस्ट ये कैसे डिसाइड कर सकता है कि किसी व्यक्ति को, किसी बच्चे को जिसको दिक्कत है डिसलेक्सिया या फिर ऑटिज्म की, वो मेडिकल एजुकेशन में जाएगा या नहीं जाएगा, बिकॉज ये काम किसी पेडिट्रिशियन, साइकोलॉजिस्ट या फिर न्यूरोलॉजिस्ट को करना चाहिए था। लेकिन इस पूरे प्रोसीजर में रिकमेंडेशन देने के दौरान इन लोगों को कंसल्ट तक नहीं किया गया। मुद्दा यह है कि last year National Trust of Ministry of Social Justice and Empowerment ने जब डिसलेक्सिया के संबंध में एक ट्रेनिंग प्रोग्राम चलाया था, तो उन्होंने एम्स का जो पेडियाट्रिक्स डिपार्टमेंट है उसके साथ मिलकर चलाया था। मतलब मुद्दा यह है कि जो सिर्फ चिकित्सक हैं उनकी आवश्यकता होती है इस मुद्दे पर। तो इस बार आखिर MCI ने साइकेट्रिस्ट को क्यों चुना कि वो डिसलेक्सिया के संबंध में अपने रिकमेंडेशंस दें? अगर आप ऐसा करते रहे तो हम बहुत बड़े-बड़े टैलेंट्स खो देंगे या पास्ट में खो देते। कुछ एग्जांपल्स मैं आपको बताता हूँ। देखिए, एक यंग डॉक्टर थे रूरल एक हॉस्पिटल में वर्ल्ड वॉर सेकेंड के दौरान, उन्होंने पहली बार आर्टिफिशियल किडनी का निर्माण किया। आगे चलकर उन्होंने पहली बार आर्टिफिशियल हार्ट का भी निर्माण किया और आज आप उन्हें विलेम कोफ के नाम से जानते हैं, जिन्हें फादर ऑफ आर्टिफिशियल ऑर्गन्स का दर्जा भी दिया गया है। और मैं आपको बता दूं कि वो भी डिसलेक्सिया से ग्रसित थे। मैं आपको और एक एग्जाम्पल देना चाहूं तो एक दूसरे डॉक्टर जिनका नाम हेलन तोशिक था, जिन्होंने काफ़ी स्पेशलिटी हासिल की थी पेडियाट्रिक कार्डियोलॉजी में, उन्हें भी डिसलेक्सिया की दिक्कत थी। अगर ये कानून पहले इंप्लीमेंट कर दिया गया होता तो क्या आपको नहीं लगता कि हम ऐसे महान मेडिकल एक्सपर्ट्स को खो देते? जो नया डिसेबिलिटी लॉ है वो ऐसे हर व्यक्ति को रिजर्वेशन का प्रावधान करता है जिसकी लर्निंग डिसेबिलिटी 40% से ज़्यादा है।
लेकिन यहाँ पर देखिए 110 बच्चों को सेलेक्ट किया गया था डिसेबिलिटी कोटा के तहत नीट एग्जाम में इस साल, लेकिन जब मेडिकल ये जो MCI की गाइडलाइंस आई उसके बाद 9 बच्चों को, 8 बच्चों को एग्जैक्टली डिस्क्वालीफाई कर दिया गया, ये कहते हुए कि आप नई गाइडलाइंस के हिसाब से डिस्क्वालीफाइड हैं। तो ये गलत किया जा रहा है। डिसलेक्सिया के बारे में मैंने आपको बता ही दिया है। कलर ब्लाइंडनेस के बारे में यहाँ पे कुछ बातें बताई गई हैं। कलर ब्लाइंडनेस में ये होता है कि आपके कलर्स के आइडेंटिफिकेशन की कैपेबिलिटी कम हो जाती है। आप रेड येलो के बीच में आइडेंटिफिकेशन नहीं कर पाते, आप ब्लू ग्रीन के बीच में आइडेंटिफिकेशन नहीं कर पाते। तो एक आई एक्सपर्ट कमेटी ने वार्न किया कि हर व्यक्ति को जिसको कलर ब्लाइंडनेस है उसको ये जानना चाहिए कि आखिर ये डेफिशिएंसी कितनी सीवियर हो सकती है और उन्हें अपने कैरियर में क्या-क्या दिक्कतें हो सकती हैं। आर्टिकल कहता है ये अनएथिकल है कि आप उन्हें ये बताओ कि उन्हें क्या दिक्कत हो सकती है, बिना ये बताए कि उन्हें क्या करना चाहिए। आपने उन्हें कोई गाइडेंस नहीं दिया, सिर्फ ये बताया कि उन्हें क्या दिक्कत होनी चाहिए, तो ये गलत है। हिस्टोरिक डिसीजन ये रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि वो व्यक्ति जिनको कलर ब्लाइंडनेस की दिक्कत है उन्हें एमबीबीएस एग्जाम में डिस्करेज नहीं किया जाएगा, वो उसे परस्यू करेंगे। MCI की गाइडलाइंस जो है वो ऐसे किसी भी व्यक्ति को बार करती हैं मेडिकल एजुकेशन के लिए जिनको लोकोमोटर डिसेबिलिटीज जो हैं वो 80% से ज़्यादा हैं। फिजिकल डिसेबिलिटी होती है मेंटल मिसकनेक्शन की वजह से, जिसमें आप अच्छे से चल नहीं पाते हैं, आपको व्हील चेयर का सहारा लेना पड़ता है। तो उन्होंने बोला अगर किसी व्यक्ति को 80% से ज़्यादा ये दिक्कत है तो उन्हें डिसेबिलिटी कोटा के तहत मेडिकल एजुकेशन परस्यू करने का राइट नहीं दिया जाएगा। अभी कितना आयरॉनिकल है कि MCI is the organisation जिसने खुद ही अभी डॉक्टर सुरेश आडवाणी को अपना highest honour doctor BC Roy award दिया। डॉक्टर सुरेश आडवाणी वही व्यक्ति हैं जिनको प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने पद्मश्री और पद्म विभूषण, पद्म भूषण भी दिया हुआ है। मैं आपको बता दूं कि आडवाणी जी हेमेटो ऑन्कोलॉजिस्ट हैं, जो कि ब्लड डिसीज या फिर कैंसर से संबंधित उन्होंने काफ़ी अच्छी रिसर्च कर रखी है। वो भी व्हील चेयर का सहारा लेते हैं और उनकी जो डिसेबिलिटी है वो 80% से ज़्यादा है। मतलब अभी अगर MCI की खुद की गाइडलाइंस को हम देखें तो उन्हें ये सारे ऑनर मिलने ही नहीं चाहिए थे। तो क्या हम कह सकते हैं कि MCI की जो प्रेजेंट की गाइडलाइंस हैं वो सही हैं? आर्टिकल एंड में कंक्लूड करते हुए ये कहता है कि जो पॉलिसी मेकर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, जिन्होंने कभी डिसेबिलिटी को एक्सपीरियंस ही नहीं किया, वो ये डिसाइड नहीं कर सकते कि कौन सा व्यक्ति क्या अचीव कर सकता है और क्या अचीव नहीं कर सकता। MCI कमेटी को या उनकी जो असेसमेंट कमेटी है हेल्थ मिनिस्ट्री की, उनको, इन सभी लोगों को जो social ministry, social justice ministry है, इन सभी लोगों को इन गाइडलाइंस को री इवेल्युएट करना चाहिए, सारी गाइडलाइंस को, और एक कमेटी का फिर से गठन करना चाहिए जो कि डॉक्टर्स और उन लोगों को भी इंक्लूड करे जिनको डिसेबिलिटी के संबंध में एक्सपर्टीज़ है, ताकि हम सही रिकमेंडेशंस पा सकें, सही गाइडलाइंस पा सकें। तो ये पूरा आर्टिकल हमने यहाँ पर डिस्कस किया। थोड़ा कॉम्प्लेक्स था, मैंने इजी बनाने का प्रयास किया है। आई होप आपको समझ में आया होगा। देखते हैं आज हमारे पास Interview के लिए क्या है। The civil servants are subject to three norms: answerability, anonymity and political neutrality.
देखिए, आप जब आप जब सिविल सर्वेंट बनते हैं तो आप जो भी काम करते हैं आप उसके लिए आंसरेबल होते हैं, वो आपकी जवाबदेही होती है। आपको अपने आप को हाईलाइट नहीं करना होता, आपका काम हाईलाइट होना चाहिए, ऐसा बिल्कुल आपको करना चाहिए। और आप पॉलिटिकली न्यूट्रल होने चाहिए, मतलब आपका झुकाव किसी पॉलिटिकल पार्टी की तरफ नहीं होना चाहिए। Non partisanship is the basic feature of any civil servant. तो आपको इन सारी चीज़ों को अभी से अपने अंदर इनकलकेट करने की कोशिश करनी चाहिए, जैसे कि आप जो काम करें उसकी जवाबदेही लें, आप अपने आप को बढ़ा चढ़ा के ना दिखाएं, बल्कि अपने काम को हाईलाइट करने की कोशिश करें कि आपने जो काम किया है वो बेहतर है या फिर नहीं है। और आप अभी से ही किसी पॉलिटिकल पार्टी को फेवर ना करें और एक न्यूट्रल अप्रोच रखें। क्वेश्चन आपके लिए है कि अगर मैं आपसे पूछूं कि जो सोशल कॉन्फ्लिक्ट होता है उसका एक शब्द में आप कोई कारण बताइए, एक सेंटेंस में, शब्द मैं नहीं बोल रहा हूं, एक सेंटेंस की बात कर रहा हूं, आप एक पूरा सेंटेंस इस्तेमाल करिए and tell me the cause of social conflict. आप अपना जवाब मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिए। कुछ इनोवेटिव क्वेश्चंस होते हैं, ऐसे सवाल जब इंटरव्यूअर आपके मुंह पे फेंकता है तो दिमाग घूम जाता है, लेकिन अगर आपने इसकी तैयारी अभी से कर रखी है then you would be fluent. ठीक है, यहाँ पर हमारा डिस्कशन समाप्त होता है। Thanks for watching this discussion, thanks a lot.